oladoc यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Dr. Irfan Anwar है। मैं Assistant Professor Orthopedic and Spine Surgery, Rawal Institute of Health Sciences, Islamabad में सर्विसेज दे रहा हूँ। मैंने MBBS Army Medical College Rawalpindi से किया है, नस्ट यूनिवर्सिटी के अंडर, और इसके बाद मैंने अपनी ऑर्थोपेडिक की ट्रेनिंग आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल कराची से की है। I am basically spine surgeon. Spine की ट्रेनिंग मेरी रावलपिंडी से CMH spine department से है और इसके अलावा मैंने यूएस से भी स्पाइन में इलेक्टिव्स किए हुए हैं। आजकल अपनी स्पाइन की और ऑर्थोपेडिक की services Islamabad Orthopedic and Spine Clinic, Islamabad F8 मरकज़ और Sialkot में Bashir Hospital में दे रहा हूँ। आज हम scoliosis के बारे में यानी कमर के टेढ़ेपन के बारे में बात करेंगे।
पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
Scoliosis एक ऐसा मर्ज़ है जब बच्चों की ग्रोथ हो रही होती है 9-10 साल से लेके इस, तो उस वक्त बच्चा जब ग्रोथ स्पर्ट में जा रहा है तो उसकी कमर के टेढ़ेपन का नज़र आना शुरू हो जाता है। इससे आमतौर पे ये कॉस्मेटिक रीज़न होती है, बच्चों का माँ बाप नोटिस करते हैं कि बच्चों की कमर टेढ़ी है, उनके कमर में दर्द है, उनका शोल्डर एक लिफ्ट हुआ होगा और इसके अलावा उनके चलने फिरने के अंदर प्रॉब्लम आ सकते हैं, उनकी स्पोर्ट्स एक्टिविटी के अंदर प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। Scoliosis बेसिकली दो तरह का होता है, एक अर्ली ऑनसेट scoliosis है और एक लेट ऑनसेट। अर्ली ऑनसेट में वो सारे मर्ज़ या वो सारे मरीज़ जिनको कमर का टेढ़ापन है वो लोग शामिल हैं जिनको किसी जेनेटिकली यानी ख़ानदानी तौर पे कोई प्रॉब्लम चला आ रहा है या पैदाइश के वक्त या कोई ऐसा मर्ज़ है जिसमें पोलियो हो गया, न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ हो गई या कोई ऐसी वजह नहीं भी नज़र आ रही, तो उसकी वजह से भी बच्चों में 9 साल से कम उम्र में लोगों में बच्चों में कमर का टेढ़ापन आ सकता है। आम तौर पे ये इसकी तादाद बहुत कम है। इसके अलावा जो हमारे पास दूसरा scoliosis है उसे आम तौर पे एडोलेसेंट इडियोपैथिक scoliosis कहते हैं। ये 9 साल से लेके 15 से 16 साल यानी टीन एज की उम्र में आता है, जब बच्चों में ग्रोथ स्पर्ट आता है। तो जैसे ये कमर आप देख रहे हैं तो बच्चों की जो ही कमर बढ़ती है तो अननोन रीजंस की वजह से कमर का टेढ़ापन आ सकता है। जो कमर, जैसे ये कमर है, कमर का टेढ़ापन आ सकता है और जब कमर का टेढ़ापन आता है तो बैलेंस आउट हो जाता है।
चलना फिरना मुश्किल हो जाता है और आमतौर पे लोगों का बैक हम्प, कमर का टेढ़ापन, कुबड़ापन ज़ाहिर होता है। इसकी वजह से कई लोग स्ट्रेस का शिकार होते हैं, कॉस्मेटिक रीज़न बुरा लगता है और कमर में या टांगों में पेन या छोटे बड़े पेशाब का फ्री हो जाना और इसके अलावा बाकी टांगों की ताकत का कम हो जाना भी होता है। कुछ लोगों में शदीद दर्द के साथ भी प्रेजेंट कर सकता है। जब भी आपको खुदा न खास्ता या आपकी किसी फैमिली रिलेटिव्स में कोई आपको ऐसा मरीज़ या ऐसा बच्चा या ऐसा जवान नज़र आए जिसकी कमर का आपको लगे कमर का टेढ़ापन है, तो आपको चाहिए कि आप Spinal Surgeons को, मुझे या बाकी लोग जो पाकिस्तान में इस तरह की सर्विसेज दे रहे हैं उनको मरीज़ को दिखाएं। जब आप मरीज़ हमारे पास लाते हैं तो फिर हम उसको एग्जामिन करते हैं, उसकी डिटेल से हिस्ट्री देखते हैं और ख़ास तौर पे इस चीज़ का तयन करते हैं कि कोई ऐसा मर्ज़ इसके साथ एसोसिएटेड तो नहीं है जो कि दिल का प्रॉब्लम कर रहा हो, गुर्दे का प्रॉब्लम कर रहा हो, छोटे बड़े पेशाब की वजह से प्रॉब्लम आ रहा हो, ज़हनी प्रॉब्लम आ रही हो, कोई स्किन की डिज़ीज़ हो, और अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो उसको हम आइडेंटिफाई करें, हम डायग्नोसिस करें कि ये सिर्फ scoliosis है, कमर का टेढ़ापन है, या इसके साथ बाकी जिस्म के हिस्से या अज़ा या ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम्स तो इन्वॉल्व नहीं है। ये सबसे पहला काम है। उसके साथ फिर हम इसके मुख्तलिफ एक्सरेज़ हैं, स्पेशल एक्सरेज़ होते हैं जो कि हम करवाते हैं और साथ में हम एम आर आई भी करवाते हैं। ये पूरा स्पाइन का एक मॉडल है जिसमें हम देख सकते हैं आमतौर पर जो scoliosis है वो थोरेसिक यानी कि छाती के पीछे वाले हिस्से में इस जगह पे कर्व को स्पाइन को शो करता है और बैक में लोअर एंड पे लंबर एरिया में भी आ सकता है। जब scoliosis आता है मरीज तो उसका आमतौर पे हम उसको स्टेज करते हैं, एक्सरेज करा के और एम आर आई करा के, बाकी एम आर आई करा के हम कोई बाकी बीमारियों को रूल आउट करते हैं कि ऐसी बीमारी तो नहीं खुदा न खास्ता जिसकी वजह से मरीज़ को आगे चल के परेशानी का सांस प्रॉब्लम हो सकता है, या कोई जानलेवा या पेशाब या छोटे बड़े पेशाब का फालिज या इस तरह का अटैक ना हो, उसको रूल आउट करना होता है। Scoliosis आमतौर पे छोटे बच्चों में सांस के प्रॉब्लम्स के साथ भी प्रेजेंट कर सकता है। चलना फिरने की ताकत कम होती है इन बच्चों में, स्पोर्ट्स एक्टिविटी की कुव्वत कम होती है, ज़्यादा देर भाग दौड़ नहीं सकते, उनको सांस चढ़ जाता है, वो भी scoliosis के साथ एसोसिएटेड होते हैं। जब हम एक्सरेज और एम आर आई करवाते हैं तो उसके बाद हम स्टेज करते हैं, फिर हम देखते हैं कि हमारा scoliosis किस टाइप ऑफ कैटेगरी में फॉल कर रहा है। उस मरीज़ को फिर हम मुख्तलिफ़ ज़ावियों से, एंगल से, कॉब्स एंगल से आमतौर पे हम कहते हैं, उसमें हम मेज़र करते हैं एक्सरेज के मुताबिक और उसके हम एंगल्स निकालते हैं, उसको ग्रेड करते हैं। उसके बाद फिर हम अपना प्लान ऑफ एक्शन देते हैं, मैनेजमेंट का प्लान, कि अब हम मरीज़ को किस तरह आगे लेकर चलेंगे। उसको सिर्फ एक्सरसाइज।
से ठीक हो सकता है वो, या उसके लिए कोई ब्रेस या जैकेट्स, जैसे आप लोगों ने देखी लोगों कुछ पहनते हैं, ब्रेस या जैकेट्स चाहिए, या उसको ऑपरेशन की ज़रूरत है। जो 50 डिग्री से ज़्यादा कॉब्स एंगल होता है आम तौर पे हम उसको ऑपरेट करते हैं। और अर्ली ऑनसेट scoliosis में जो बच्चे बढ़ते हैं और जिनका kamar ka tedhapan बहुत ज़्यादा होता है और सांस के प्रॉब्लम आ रहे होते हैं, उनको भी हम ऑपरेट करते हैं। ये कॉम्प्लेक्स स्पाइन सर्जरी कहलाती है जो scoliosis की जितनी भी सर्जरीज है, और ये स्पेसिफिक स्पाइन यूनिट्स में होनी चाहिए। हमारे पास शुक्र है कि Islamabad में ये फैसिलिटी मौजूद है कि हम ज़िमरी Orthopedic Hospital में कॉम्प्लेक्स स्पाइन सर्जरीज करते हैं। इसके लिए इंट्रा ऑपरेटिव न्यूरो मॉनिटरिंग चाहिए, वो भी हमारे पास मौजूद है और इसकी फैसिलिटी भी अब पाकिस्तान में मौजूद है कि हम इंट्रा ऑपरेटिव न्यूरो मॉनिटरिंग करके मरीज़ को स्पाइन के कॉम्प्लेक्स ऑपरेशंस कर सकते हैं। उसके लिए मैं ट्रेन हूँ और हम इसके प्रोसीजर्स करते हैं। रिज़ल्ट्स इसके बहुत अच्छे हैं। आज के जदीद साइंस टेक्नोलॉजी के दौर में अगर ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ती है तो it's a relatively safe surgery. और अगर आप लोगों को लगता है ऐसा या आपका कोई पेशेंट है उसको हमें दिखाना चाहिए तो उसको करें। हर मरीज़ की सर्जरी नहीं है, हर मरीज़ की सर्जरी नहीं, ये पहले पता होना चाहिए। हम कैटेगराइज करते हैं, अगर सर्जरी के बगैर ब्रेस के साथ या जैकेट्स के साथ या वैसे वर्जिश एहतियात के साथ पेशेंट का इलाज हो सकता है तो वो पहला हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन होगा। ट्रीटमेंट प्लान में हम सबसे पहले उन मरीज़ों का तयन करते हैं कि जिनको बगैर ऑपरेशन के हम सिर्फ एहतियात से, वर्जिश से, एक्सरसाइज से इलाज कर सकते हैं। इनका एंगल या कॉब्स एंगल या जाविया जो कॉब के बहुत कम होता है और ये सिर्फ हैंगिंग एक्सरसाइज लटक के और स्विमिंग वगैरह से ठीक हो सकते हैं। इनका कॉब्स एंगल बहुत कम होता है और इनके लिए सिर्फ हैंगिंग एक्सरसाइजेज और स्विमिंग सबसे बेहतर इलाज है। इसके बाद जिनका कॉब्स एंगल ज़्यादा होता है उनके लिए हम ब्रेस का तयन करते हैं और ब्रेस, स्पेशल ब्रेस बनते हैं जिसके ऊपर हम इनका इलाज करते हैं। कम लोग होते हैं जिनको ऑपरेशन की ज़रूरत होती है, मगर उनको ऑपरेशन अगर होना चाहिए लाजमी। उसके लिए हमारे पास जदीद इक्विपमेंट और थिएटर्स मौजूद हैं और ये एज ए स्पाइन टीम हम काम करते हैं, जिसमें एनेस्थीसिया की टीम है, बाकी सर्जन साथ होते हैं और इंट्रा ऑपरेटिव न्यूरो मॉनिटरिंग के अंदर ये प्रोसीजर्स हम करते हैं। So this is complex spine surgeries और हम ज़िमरी Orthopedic Hospital Islamabad में ये प्रोसीजर्स करते हैं। टेक होम आपके लिए कि अगर आपको कोई ऐसा मरीज़ है या आप खुद हैं जो kamar ka tedhapan है तो आप स्पाइन सर्जन से राब्ता करें। आप हमें आकर दिखा सकते हैं या Online Video appointment के ज़रिए से appointment सेट करके हमारे साथ आप राब्ता कर सकते हैं ताकि हम आपसे आपका मुआयना कर सकें, आपसे हिस्ट्री ले सकें और फिर आपकी जो बीमारी है उसकी मुकम्मल और अच्छी तशख़ीस करके आपको प्लान ऑफ एक्शन दिया जा सके। Thank you so much.
मैं Dr. Irfan Anwar, अगर आपने मेरी अपॉइंटमेंट चाहिए हो तो Islamabad Orthopedic Spine Clinic में मैं बैठता हूँ। इसके अलावा Bashir Hospital Sialkot में बैठता हूँ और वीडियो ऑनलाइन अपॉइंटमेंट के लिए भी आप oladoc से रुजू कर सकते हैं। Thank you so much. खुदा हाफिज़।